हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। डीपीएस शिक्षक भर्ती 2024 नया विज्ञापन जारी किया गया है। इस वीडियो में हम दो स्कूलों की vacancy की बात करने वाले हैं। दिल्ली पब्लिक स्कूल जयपुर से vacancy जारी हुई है, दूसरा दिल्ली पब्लिक स्कूल संगरूर से vacancy आई है, जहां फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। आज तक आपने कहीं पर भी नहीं पढ़ाया है और दिल्ली पब्लिक स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो बिल्कुल अप्लाई आप कर पाएंगे। टीजीटी की vacancy है दिल्ली पब्लिक स्कूल जयपुर में, पीआरटी की है। इसके अलावा जो है और भी कई पोस्ट हैं जहां से vacancy जारी की गई है। टीजीटी में 74,000 के अधिक जो है सैलरी यहां पर दी जाएगी। पीआरटी में 59,000 से अधिक सैलरी आपकी रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन। दोनों ही आ, स्कूलों की मेन वेबसाइट पर चलेंगे, कैसे अप्लाई करना रहेगा वो सारी चीज़ें हम समझेंगे। तो बहुत अच्छे से जो है वीडियो देखिएगा अगर आप अप्लाई करने के इच्छुक हैं तो। तो सबसे पहले देख लेंगे Delhi public school Jaipur और डे कम रेजिडेंशियल स्कूल। तो यहाँ हॉस्टल की सुविधा है। अब ये हॉस्टल की सुविधा जो है स्टूडेंट्स के लिए ही है केवल, या फिर टीचर्स के लिए भी है। तो जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाएं तो वहाँ जाकर ये चीज़ पता कर सकते हैं कि सैलरी के साथ में जो है आप लोगों के रहने की सुविधा यहाँ है या नहीं है। तो इसकी जो मेन वेबसाइट है इसमें करियर सेक्शन यहाँ पर नीचे है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो ये ही पेज ओपन होगा। DPS Jaipur invites applications for the following position. Job vacancy, दो पोस्ट हैं टीजीटी और पीआरटी की। टीजीटी में एक सब्जेक्ट की vacancy है मैथ्स की, और पीआरटी में डांस टीचर की vacancy है। नॉन टीचिंग पोजीशन में हॉस्टल वार्डन, जिसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, एक एक vacancy दी हुई है। ठीक है, बाकी कॉमर्स वाले कैंडिडेट के लिए भी जो है vacancy है अकाउंट्स मैनेजर की, अकाउंट्स असिस्टेंट की। क्वालिफिकेशन जो है बिल्कुल CBSE NORMS के अकॉर्डिंग ही जो है यहाँ पर रहते हैं। जैसे कि हम टीजीटी की बात करें तो 35 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, पीआरटी के लिए 30 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन के लिए अगर टीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो आपके पास ग्रेजुएशन के साथ में बीएड, सीटेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी के लिए अगर आप, आप अप्लाई करना चाहेंगे तो यहाँ पर प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा डिग्री अगर आपके पास है, साथ में सीटेट paper वन आपका क्वालिफाई है तो ही आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं लिखा है। वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, तो थोड़ा कंप्यूटर की जो है नॉलेज होनी चाहिए, और साथ में है fluency in English is must. English जो है यहाँ पर बिल्कुल चाहिए, यानी हिंदी मीडियम कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं, बट पढ़ाना आपको बिल्कुल इंग्लिश में ही रहेगा। How to apply, कैसे अप्लाई करना है, प्लीज सेंड your CV या resume to H R at the rate D P S Jaipur dot com. तो बस अपना रिज्यूम आप लोगों को इस पर भेजना है, बस इतना ही करना है, कोई फीस वगैरह यहाँ पर आपकी नहीं लग रही है। अब दूसरी जो vacancy है दिल्ली पब्लिक स्कूल संगरूर की, इसमें आप लोगों को ऑनलाइन ही जो है फॉर्म दिया हुआ है, इसे आपको भरना है। Apply for job, name, father name, mobile, email address, qualification, experience अगर है तो एक्सपीरियंस जरूर फिल करें, अप्लाइड फॉर, एड्रेस और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं अपलोड करना रहेगा। ठीक है, उसके बाद जो है लास्ट में सिक्योरिटी कोड डाल के सबमिट करना है। अभी इन्होंने जो है यहाँ ऑनलाइन जो है प्रोसेस बता दिया है कैसे अप्लाई करना है, लेकिन यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है वो पहले डाला था बट हटा दिया। अब क्यों हटाया है ये नहीं पता। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो अप्लाई कर दें। अगर दिल्ली पब्लिक स्कूल संगरूर के आसपास के हैं और इस स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो आप अपना सब्जेक्ट यहाँ पर लिख दें, जैसे नेम लिख दें, फादर नेम लिख दें, मोबाइल, ईमेल एड्रेस लिख दें, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन लिख दें, अनुभव है तो लिख दें, और किस कैटेगरी के लिए जो है टीचिंग के लिए या नॉन टीचिंग के लिए, तो टीचिंग पे आप लिख कर दें। ठीक है, कौन से सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ सब्जेक्ट लिख दें, एड्रेस लिख दें, अपनी फाइल जो है यहाँ पर अपलोड कर दें। बस इतना आप तो फिलहाल कर दें। ठीक है, हो सकता है कि कुछ जो है मिस्टेक हो गई हो, इस वजह से जो है उसे हटा दिया गया हो, तो फॉर्म तो आप फिल कर ही दें। दोनों ही नोटिफिकेशन में last date जो है वो बिल्कुल नहीं दी गई है कि last date कब है, लेकिन मेरा मानना है कि सेवन डेज के अंदर या टेन डेज के अंदर जो है अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई करने के इच्छुक हैं, तो आप अप्लाई कर दें। ठीक है, वेट ना करें आगे। तो ये दोनों vacancy लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जितने भी vacancy के नोटिफिकेशन जारी होते हैं तो मेन वेबसाइट का लिंक आप लोगों को ज़रूर शेयर किया जाता है ताकि आप लोग बिल्कुल भी जो है परेशान ना हो। पिछले वीडियोस आप देखिएगा, हो सकता है आपका सब्जेक्ट हो, आपके राज्य, आपके नज़दीकी जो है vacancy रही हो और आपने मिस कर दी हो, तो बिल्कुल रेगुलर देखते रहें, आप लोगों की जल्द से जल्द जो है job लग सके। और जो भी कैंडिडेट की job लग जाती है तो प्लीज़ अपना जो अनुभव है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा करें, ताकि और भी जो कैंडिडेट हैं वो मोटिवेट होंगे उस चीज़ के लिए कि हाँ बिल्कुल सही vacancy है और यहाँ पर हम जा सकते हैं, क्योंकि एक जो अनुभवी कैंडिडेट होता है वही सारी चीज़ें फेस करके आता है, तो उसी को सारी चीज़ें जो है वो पता भी होती हैं। तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा अगर आपकी job लग जाती है और आप अपना अनुभव यहाँ शेयर करते हैं। Thank you.